आज एक गंभीर विषय में मैं चर्चा करना चाह रहा था। बहुजन समाज पार्टी एक राजनीतिक दल के साथ साथ एक मिशन है। मिशन क्या है? मिशन है इस देश में गैर बराबरी के आधार पर जो समाज व्यवस्था बनी है उसको समता मूलक समाज स्थापित करने के लिए बहुजन महानायकों के विचारों, उनके आंदोलन के आधार पर इस भारत देश में हजारों साल से शोषित, गुलाम, लाचार बहुजन समाज के लोगों को उनके जीवन के, के जो जीवन उपयोगी अधिकार हैं उनको दिलाकर इस देश में समता मूलक समाज की स्थापना करना है। इसके लिए बहुजन नायकों ने, बाबा साहब अंबेडकर ने, मान्यवर श्री कांशीराम साहब ने और अब वर्तमान में बहुजन समाज की, बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी इस उद्देश्य में लगातार लगी हुई हैं। साथियों, बहुजन समाज पार्टी मान्यवर कांशीराम साहब की उपज है। मान्यवर कांशीराम साहब ने इस बहुजन समाज पार्टी को तैयार किया और उन्होंने यह उत्तरदायित्व बहन कुमारी मायावती जी को सौंपा। जब से बहन मायावती जी ने यह जिम्मेदारी उठाई है, वो लगातार इस प्रयास में है कि बहुजन समाज का मूवमेंट बढ़े, बहुजन समाज अपने हक हुकूक के लिए, अपने स्वाभिमान के लिए, सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए वो लगातार आगे बढ़े। तो साथियों, इस मूवमेंट के खिलाफ चाहे वो ज्योतिबा फुले जब उन्होंने संघर्ष किया, बाबा साहब ने संघर्ष किया, मान्यवर कांशीराम साहब ने संघर्ष किया, इस मूवमेंट को रोकने के लिए जो यथा यथा स्थितिवादी लोग हैं, जो मनुवादी लोग हैं, वो समाज व्यवस्था को यथा स्थिति बनाए रखने के लिए उन्होंने लगातार प्रयास किए। उनके षड्यंत्र कि इस देश में शोषण, अन्याय, अत्याचार, विषमता मूलक समाज बना रहे, क्योंकि इससे उनको फायदा है, वे इस समाज व्यवस्था के बेनिफिशियरी हैं। ये, ये इस देश में धर्म के आधार पर जो राजनीति चल रही है वो बनाए रखना चाहते हैं, वे मजबूत करते रहते हैं। समय समय पर इस तरह के आंदोलन चलाकर वे उस ब्राह्मणवादी व्यवस्था को मजबूत करते रहते हैं और जो बहुजन मूवमेंट है उसको रोकने का पूरा प्रयास करते हैं। मार्क्स ने कहा था कि धर्म एक अफीम है, इस अफीम को खिलाकर लोग बेहोश हो जाते हैं, लोग सुध बुध खो देते हैं, लोग अपने अस्तित्व, अपना मान सम्मान, अपना स्वाभिमान खो देते हैं। उन्हें अपने हक, रोजगार की, शिक्षा की, बेरोजगारी की, स्वास्थ्य की कोई चिंता नहीं रह जाती। वो केवल ये समझते हैं कि भगवान ने हमारे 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 भाग्य में यही लिखा है। साथियों, ये शोषण, अन्याय, अत्याचार लगातार जारी है। अगर वे बेनिफिशरी लोग इस व्यवस्था को बनाए रखने के लिए पूरा प्रयत्न करते हैं और बहुजन मूवमेंट को रोकते हैं तो ये उनका काम है, ये करेंगे। लेकिन तकलीफ तब है जब बहुजन समाज के लोग ही विभीषण का रोल अदा करके एक इस बहुजन समाज के साथ गद्दारी करके, बाबा साहब ने बहुजन समाज के साथ कभी गद्दारी नहीं की। वो चाहते तो कुछ भी बन सकते थे, कुछ भी उनको मिल सकता था, ऐसो आरा, आराम की जिंदगी जी सकते थे। अपने बच्चों को खोया उन्होंने, इलाज के अभाव में, पैसे के अभाव में उनकी देखरेख नहीं कर पाए, पैसे के दिक्कत के कारण। तो साथियों, कांशीराम साहब बड़ी असहाय अवस्था में उन्होंने अपना आंदोलन शुरू किया। उनके पास पैसे नहीं थे, कपड़े नहीं होते थे, खाने को नहीं होता था, कोई उनका घर, सब कुछ उन्होंने त्याग दिया इस समाज के सम्मान को बढ़ाने के लिए। बहन मायावती जी ने जो कदम उठाया है, आज उनका त्याग, उन उनका समर्पण इस समाज के लिए, कहीं तो ऐसा नहीं दिखता कि हमें संदेह करने की जरूरत है कि उन्होंने इस मूवमेंट को बेच दिया, इस मूवमेंट के खिलाफ काम कर रही है। कहीं तो ऐसा नहीं दिखता। दिखता तो है उन लोगों का जो इस समाज के साथ गद्दारी कर रहे हैं, जो इस समाज के साथ धोखा कर रहे हैं, वोट लेते हैं इस समाज का, लेकिन मिशन जो चला रहे हैं वो चला रहे हैं मनुवादी पार्टियों का। वो मनुवादी पार्टियां जो लगातार शोषण कर रही हैं, अन्याय अत्याचार कर रही हैं, जुल्म ज्यादती कर रही हैं, उन्हीं का साथ दे रहे हैं, उन्हीं के तलवे चाटने में लगे हुए हैं, उन्हीं के गुलाम बने हुए हैं। बहन मायावती जी ने ऐसा तो कभी नहीं, ऐसा तो कभी नहीं किया। ये लोगों का एक इल्जाम कि उन्होंने मनुवादियों के साथ सरकार बनाई, नहीं, मनुवादियों उस समय तो कांशीराम साहब भी थे, उन्होंने कहा हमें अवसर का लाभ उठाना है, हम कब तक इस तरह से संघर्ष करते रहेंगे, सड़सठ एमएलए, नब्बे एमएलए इस तरह से जीता के लाए और ये तोड़ते जाएंगे, नहीं, हमें अवसर का लाभ उठाना है, हमें अगर कोई सपोर्ट दे रहा है हमें सरकार बनानी है, लेकिन सरकार अपने वसूलों पे। उन्होंने जो भी कदम उठाया वो बहुजन समाज के मान सम्मान को ध्यान में रखकर, बहुजन समाज का हित ध्यान में रखकर इस तरह के कदम उठाए।
चार बार उन्होंने सरकार बनाई, अपने उसूलों पे, बहुजन समाज के सिद्धांतों पे चली। अब उनका जो भी कदम है वो बहुजन समाज के विरुद्ध नहीं है, इस मूवमेंट के विरुद्ध नहीं है, महानायकों के किसी विचारधारा के विरुद्ध नहीं है। विरुद्ध तो उन लोगों का है जो इन लोगों से मिलकर, इन विभीषण जैसे लोगों से, इन गद्दार लालची, पद और प्रतिष्ठा के लालची, इन इन, इन लोगों ने इस समाज को धोखा दिया है। इस, इस, इस समाज को धोखा देकर उन्हें केवल सत्ता चाहिए, पद चाहिए, मंत्री पद चाहिए, एमएलए बनना है, एमपी बनना है, लोगों के दरवाजे जा जा के गिड़गिड़ाते नजर आ रहे हैं। इतनी जल्दी पड़ी है, अभी दस दिन भी नहीं हुआ, एक बार जेल जाके हम हमने तो जेल हमने तो जेल किया है, हमने संघर्ष किया है इस समाज के लिए। संघर्ष संघर्ष क्या किया है? संघर्ष अगर ब्राह्मणवादी व्यवस्था के अंदर घुस के उनके तलवे चाटने में लगे हुए हैं तो कोई संघर्ष नहीं है। बहुजन मूवमेंट का संघर्ष, बहुजन समाज के महानायकों का संघर्ष, बहुजन महानायकों से सीखने की जरूरत है, बाबा साहब से सीखने की जरूरत है, कांशीराम साहब से सीखने की जरूरत है, बहन मायावती जी से सीखने की जरूरत है। साथियों, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, मैं नहीं चाहता किसी किसी के नाम को हाईलाइट करूं, लेकिन इस तरह के बहुत सारे लोग हैं। हमारे समाज के लोगों का यह है कि अगर बहन मायावती जी गठबंधन नहीं करती, अकेले कभी भी सत्ता में नहीं आ सकती। बहुजन समाज पार्टी, बहुजन मिशन का यह लक्ष्य रहा है कि हमें अपने मिशन को आगे बढ़ा, राजनीतिक सत्ता पर नियंत्रण जरूरी है। नियंत्रण अगर आज भारत की राजनीति में बहन कुमारी मायावती जी अगर एक केंद्र में है, राजनीति के केंद्र में है, यह सबको महसूस हो गया है। जो आज सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी, वो इस बात को स्वीकार करती है, इस बात का डर है कि अगर बहन कुमारी मायावती जी इंडिया के गठबंधन लोगों को डर सता रहा है कि हम हमारे साथ नहीं हैं। और आज बहुजन समाज के लोगों को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि बहन मायावती जी बहुजन समाज की नेता नहीं, वो नायिका हैं। अब वो नायिका के रूप में स्थापित हो चुकी हैं, नेता तो बहुजन समाज का। और इसी जुड़ाव के कारण जो लोग ये समझते हैं कि अकेले कुछ भी नहीं हो सकता, मैं डाटा के माध्यम से उनको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं। साथियों, बहुजन समाज पार्टी ने जब से लड़ना शुरू किया, राजनीति में दखल दिया, तो 89 में बहुजन समाज पार्टी को 13 सीटें मिली थी और 9.41% वोट मिला था। ये बहुजन समाज की ताकत, बहुजन मिशन की ताकत, केवल बहुजन समाज के लोगों के बदौलत, केवल अनुसूचित जाति या उससे जुड़े हुए लोगों की बदौलत किस तरह से इसका उभार हुआ, इस मिशन का उभार हुआ। 91 में 12 सीटें मिली थी, 8.26% वोट मिला था। और साथियों, एक विशेष बात मैं अब बताने जा रहा हूं कि उन्नीस सौ तिरानवे में बहुजन समाज पार्टी को 11.11% वोट मिला था, 67 सीटें जीती थी। अब ध्यान से सुनिए, 2002 में 23.19% वोट मिला था और 98 सीटें बहुजन समाज पार्टी जीती थी। 24 सीटों जो रिजर्व सीटें थी, जो आरक्षित सीटें थी एससी के लिए, 24 सीटें बहुजन समाज पार्टी जीती थी। और 2007 में 30.46% वोट मिला था, 206 सीट जीती थी बहुजन समाज पार्टी और बासठ सीटें रिजर्व जीती थी। इसको गौर करिए। मैं आप सभी जो मेरे इस वीडियो को सुन रहे हैं, बहुजन मिशनरी साथी हैं, इस बात को ध्यान से सुने कि 2007 में जब बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनी थी तो आरक्षित सीटें 62 जीती थी, अर्थात ये रिजर्व सीटें, ये रिजर्व सीटें किसके बदौलत जीती गई? पूरा बहुजन समाज का अनुसूचित जाति का व्यक्ति आरक्षित सीटों पे एकजुट हो गया था, उसने कुछ नहीं देखा। मिशन के साथ जुड़ के 62 सीटें अगर ये नहीं इनको निकाल दिया जाए तो बहुजन समाज पार्टी की सरकार नहीं बनती। 62 सीटों के बाद अकेले अकेले दम पे किसी के साथ समझौता नहीं था और अकेले बहुजन समाज मूवमेंट के कारण, बहुजन समाज के लोगों के कारण और अनुसूचित जाति के लोगों के कारण बहुजन समाज पार्टी की अकेले दम पे सरकार बनी। एकजुट थे पूरे लोग। और 2012 में 25.91% सीट वोट मिला था, 80 सीटें रह गई और केवल 15 सीटें रिजर्व की जीती, इसलिए बहुजन समाज पार्टी की सरकार नहीं बन पाई। 2017 में 22.23% वोट मिला, केवल 19 सीटें जीती और केवल 2 रिजर्व सीटें जीती। 2022 में 12.81% वोट मिला, एक सीट जीती और एक भी रिजर्व सीटें नहीं जीती। साथियों, मैं ये कहना चाहता हूं, जब 62 सीटें जीती रिजर्व की, बहुजन समाज के लोगों के बदौलत, अनुसूचित जाति या ये, ये, केवल एक वर्ग के बदौलत सरकार बन गई, उसके बाद इन वर्ग के लोगों को कमीने, लालची, गद्दार और विभीषण जैसे लोगों की वजह से उनको लगा कि अब तो हम सत्ता में बने रह सकते हैं, मलाई खा सकते हैं, हमें कहीं ना कहीं से कहीं से टिकट मिल जाए।
तो हम जीत सकते हैं और वहां एमएलए तो हम बने ही रहेंगे, मंत्री तो हम बन ही जाएंगे। लोगों ने बहुजन मूवमेंट से हटकर, लोगों ने बहुजन समाज के लोगों से गद्दारी करके, अपने समाज के लोगों से गद्दारी करके, बहुजन नायकों से गद्दारी करके, बाबा साहब से गद्दारी करके, कांशीराम साहब से गद्दारी करके वो अन्य दलों में मिलकर वहां विधायक बने, वहां जीते, वहां मंत्री बने और इस मिशन के साथ धोखा किया। धोखेबाज कौन है? bjp की बी टीम कौन है? bjp के साथ सहयोग करने वाले कौन लोग हैं? जो ये गद्दार लोग आलोचना करते हैं कि बहन मायावती जी bjp की बी टीम है, शर्म आनी चाहिए उनको कि ये इनके कारण। इसके उल्टा आप देख लीजिए, जब 2012 में 2012 में समाजवादी की सरकार बनी थी तो अट्ठावन सीटें रिजर्व जीते थी। समाजवादी की सरकार बनी किसके वजह से? इन अनुसूचित जाति के लोगों के वजह से। ये गद्दारी करके उसे अंबेडकरवादी, उसे मिशनरी मान के समाजवादी में चले गए, अट्ठावन सीटें जीती। जब 2017 में चुनाव हुआ तो इन कमीने, इन गद्दार लोगों की वजह से, इन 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 गुलाम लोगों की वजह से भारतीय जनता पार्टी को 86 के विरुद्ध 70 सीटें रिजर्व की सीटें, 70 सीटों पे वो चुनाव जीते। तो गद्दारी किसने की? bjp के साथ मिले हुए लोग कौन हैं? इस मिशन के साथ धोखा देने वाले, बाबा साहब को धोखा देने वाले, कांशीराम साहब को धोखा देने वाले कौन लोग हैं? इस समाज के वो गद्दार लोग हैं, वो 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 गुलाम लोग हैं जो आज इस बहुजन मूवमेंट के साथ गद्दारी करके वो इन पार्टियों में जाके और उनकी सरकारें बना रही हैं, बना रहे हैं। अगर ये सत्तर लोग अलग हो जाते, अगर ये मिशनरी अपने आप को कहते हैं अंबेडकरवादी, अगर इनकी औकात है तो इन सत्तर सीटें रिजर्व सीटों के अलावा कहीं लड़के देख लें, bjp में चले जाएं, bjp वाले या समाजवादी पार्टी, कांग्रेस पार्टी वाले जरा इनको जनरल सीट पे लड़ा दे तो हम समझें कि ये उनके बड़े बड़े हम उनके बहुत बड़े सहयोगी हैं, इस इस जाति के, इस वर्ग के बड़े सहयोगी हैं। कभी नहीं चाहते ये लोग, कभी bjp हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे कम्युनिस्ट पार्टी हो, चाहे ये, ये कांग्रेस हो, कभी ये लोग नहीं चाहते कि ये समाज कभी हुक्मरान समाज बने। इनको डर केवल, सभी को केवल डर है और सभी इसीलिए अगर बहुजन समाज पार्टी इन लोगों के साथ समझौता करती है तो ये लोग कभी सहयोग नहीं करते। इनकी बहुजन समाज पार्टी की वजह से, बहुजन मूवमेंट की वजह से ये लोग सत्ता में आ जाते हैं और बहुजन समाज का जो मिशन है वो नीचे चला जाता है। जो बहुजन समाज का मिशन नीचे गया है वो इन गुलाम लोगों की वजह से, इन गद्दार लोगों की वजह से गया है। इन्होंने मिशन को बर्बाद किया है, इन्होंने मिशन को डाउन किया है। साथियों, इसी तरह से जो मूछ में ताव दे के घूम रहे हैं, जो गली गली कांशीराम बनना चाहते हैं, घूम रहे हैं, इन जैसे लोगों का मैं नाम नहीं लेना चाहता, मेरा इशारा ही काफी है आप आपको समझने के लिए। ये इस इस, इस समाज के, इस मूवमेंट के और महानायकों के, बाबा साहब के ये लोग ये लोग गद्दार लोग हैं, ये उनके साथ गद्दारी कर रहे हैं। ये कभी समाज के हित में, कभी समाज का भला इनसे नहीं हो सकता। बहन कुमारी मायावती का एक भी कोई कदम, एक कोई उनका कार्य, एक उनकी विचार, एक उनकी भावना कभी भी इस मूवमेंट के विरुद्ध नहीं रही है। अगर उन्होंने किसी का सपोर्ट लिया है तो केवल बहुजन समाज के हित में अवसर का लाभ उठाया, अवसर का लाभ बहुजन समाज पार्टी को उठाना चाहिए। अगर जाति के आधार पर इन लोगों ने समाज को बांट के जाति का फायदा इन्होंने लिया है, इनके पास बिल्कुल वोट नहीं है, bjp के पास वोट 10% भी नहीं है। ये जाति के आधार पर लोगों को लड़ा के इसी जाति में से चमचे और दलाल पैदा करके उन्होंने अपना वोट हासिल किया और सत्ता में बने हैं, मलाई खा रहे हैं। हर जगह हर जगह इनका आधिपत्य है, वर्चस्व है। इस समाज का शोषण भी कर रहे हैं, इस समाज को जुल्म जाति का शिकार भी बना रहे हैं। फिर भी हमारे लोगों को अकल नहीं आ रही। हम अकेले, हम अगर बहुजन समाज के लोग एकजुट रहें, ये रिजर्व सीटें चाहे लोकसभा की हो चाहे विधानसभा की, रिजर्व सीटों में कभी भी सवर्ण वोट नहीं देता, उनके वोट सभी पार्टियों में बढ़ जाते हैं। हमारे लोग एकजुट रहें, कुछ भी नहीं कि ये सारी रिजर्व सीटें जीती जा सकती हैं। हम जन, और जनरल में भी तमाम ऐसी सीटें जीत के हम इन इनकी नाक में दम कर सकते हैं। इनके किसी भी हौसले को, इनके किसी भी ये जो प्राण प्रतिष्ठा और ये सब इनको सफल नहीं होने देंगे। इन पे कंट्रोल केवल बहुजन समाज पार्टी ही, इसको सत्ता में आने से केवल बहुजन समाज पार्टी बड़ी आसानी से केवल एकजुट रहने से इस मूवमेंट के साथ चलने वाले लोग, इस मिशन को मजबूत रखने वाले लोग ही इनको रोक सकते हैं। साथियों, ये मिशन जिंदा रहेगा तो आप भी जिंदा रहेंगे, लोकतंत्र जिंदा रहेगा, संविधान जिंदा रहेगा, बाबा साहब जिंदा रहेंगे। मिशन मर गया तो आपका अस्तित्व खत्म हो जाएगा। और ये मिशन केवल बहुजन समाज पार्टी में ही सुरक्षित है और कहीं नहीं है। ये जितने भी इस तरह के जो समाज के दलाल लोग घूम रहे हैं, ये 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 समाज की रिजर्व सीटों पे बाबा साहब के नाम पे वोट लेकर कांशीराम साहब का नाम प्रयोग कर रहे हैं और ये ये पार्टियों में एमपी एमएलए बन रहे हैं, मगर इनका समाज से कोई लेना देना नहीं है। उसी विचारधारा को पोषित कर रहे हैं जो विचारधारा हमारे लिए दुश्मन का काम कर रही है, हमारे शोषण का काम कर रही है। साथियों, सावधान रहने की जरूरत है। बहन कुमारी मायावती जी का निर्णय एक एक हमारी सर्वश्रेष्ठ है। हम अगर अपने गांव की, अपने विधानसभा की, हमने अपने जिले की, हम अपने राज्य की राजनीति को ही समझ सकते हैं। स्टेट लेवल की राजनीति केवल बहन जी समझ सकती हैं। इन पार्टियों के दोगलेपन को केवल बहन जी समझ रही हैं। वो जो निर्णय लेगी वो सर्वमान्य सबको मानना चाहिए, प्रश्न चिन्ह नहीं उठाना चाहिए, ऐसा क्यों नहीं कर रही, ये क्यों नहीं कर रही। वो जो भी निर्णय लेंगी वो समाज के हित में होगा, बहुजन मूवमेंट के हित में होगा और इस पार्टी के हित में होगा। साथियों, इन्हीं शब्दों के साथ मैं गुजारिश करूंगा कि बहुजन मूवमेंट को बढ़ाने के लिए बहुजन समाज के लोग एकजुट हों, किसी बहकावे में ना आए। ये जितने भी दलाल चमचे घूम रहे हैं रिजर्व सीटों पे, केवल बहुजन समाज पार्टी ही जीतनी चाहिए। फिर आप देखिए कि आपका नियंत्रण इस पूरे देश में स्थापित रहेगा। जय भीम, नमो बुद्धाय, नमस्कार।
आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुजन समाज की एक ऐसी किताब, कहीं हम भूल ना जाएं, एक ऐसी ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आपको ऑडियो वीडियो देखने को मिलना है। ये पहली बहुजन समाज की ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आप वीडियो भी देख सकते हैं। आप किताब के अंदर कैसे वीडियो देख सकते हैं ये मैं आपको पहले दिखा दूं। आइए तो हम देखते हैं। सबसे पहले आपने करना ये काम है कि किसी भी पेज पर मोबाइल द्वारा आप गूगल पे जाएंगे और गूगल पे जाने के बाद आपको कैमरे का निशान नजर आता है। इस कैमरे पे आप क्लिक करेंगे तो ये क्यू आर कोड को स्कैन कर लेगा। स्कैन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये लिंक आ गया। आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे आपकी वीडियो चालू हो जाएगी, यानी कि आपको एक सटीक जानकारी मिलने वाली है, एक ऑथेंटिक जानकारी मिलने वाली है। बहुजन समाज की पहली ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आपको तमाम महापुरुषों की जानकारी मिलने वाली है। आप इस किताब में देख पाएंगे तथागत सम्यक बुद्ध, जिनकी पूरी जीवनी आपको मिलने वाली है, महान सम्राट अशोक जिनका जीवनी आपको इसके अंदर पूरी मिलने वाली है, संत कबीर दास, संत शिरोमणि गुरु रविदास, सम्राट मीर भोज जिन्होंने इतिहास रचने का काम किया, गुरु घासीदास बाबा, वीरांगना झलकारी बाई, वीरांगना ऊदा देवी पासी, नागेली वीरांगना की कहानी, एकलव्य जिसका अंगूठा काट लिया था धोखे से, चोखा मेला हरिचंद ठाकुर, ज्ञानदीप छत्रपति शाहूजी महाराज, बिरसा मुंडा, ज्योतिबा फूले, माता सावित्रीबाई फूले, फातिमा शेख, E V Ramaswamy, स्वामी अछूतानंद, बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर, जिनका मूल ग्रंथ आपको इसमें छोटी सी किताब में मिलने वाला है। आप ऑडियो भी देख सकते हैं, वीडियो भी देख सकते हैं। माता रमाबाई, मोतिया रावण कंगाली, सरदार ऊधम सिंह, ललई सिंह यादव, दशरथ मांझी, शिवदयाल सिंह चौरसिया, कर्पूरी ठाकुर, भंवरी देवी, मान्यवर कांशीराम साहब, जिन्होंने इतिहास को दोबारा दोहराने का काम किया था, वीरांगना फूलन देवी, बहन कुमारी मायावती, संकल्प भूमि और पूना पैक्ट। बहुजन समाज का एक मूल ग्रंथ यह आपके पास आ गया है और आप इसको बिल्कुल भी देरी ना करें। तो साथियों, अगर आप ये किताब मंगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आप नंबर देख रहे हैं, इस नंबर पर आप हमें अपना ऑर्डर बुक करा सकते हैं। कितनी किताब आपको चाहिए।